यहाँ मैंने लगभग वन फोर्थ कप जितना दूध लिया है, ये गर्म दूध है, इसमें थोड़ा सा केसर डाल देंगे ताकि अच्छा सा कलर भी आ जाए और बहुत ही टेस्ट मस्त सा आए केसर का। तो चलिए इसको मिक्स करके हम रख देंगे साइड में। अब यह कढ़ाई मैंने उठाई है गैस पे और इसमें डाल दूँगी मैं आधी कटोरी जितना शुद्ध घी, ये घर का घी है और घी में बनाई गई ये प्रसाद बना रही हूँ और बहुत ही टेस्टी यमी सा लगता है घी में बना हुआ। घी जैसे ही हमारा गर्म होगा इसमें हम मिला देंगे बेसन। तो मैं सारी चीज़ें ना मेज़रमेंट के हिसाब से बताऊंगी, नॉर्मली कटोरी से मेज़र करके आपको मैं बताऊंगी। तो मैंने आधी कटोरी घी ले लिया, घी अच्छे से गर्म हो गया। सेम कटोरी से एक कटोरी जितना बेसन हम ले लेंगे, आधा आधी कटोरी घी, एक कटोरी बेसन। अब बेसन को हमें भुनना है तो पहले आप अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट आप भुन लीजिएगा इसको और पूरी धीमी आंच पे हम ये रेसिपी को रेडी करेंगे। मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी सा बेसन का हलवा। इसका ना टेस्ट और बढ़ाने के लिए, टेक्सचर बढ़ाने के लिए दो चम्मच जितनी मैंने इसमें सूजी ऐड कर ली, जिसे रवा भी कहते हैं। अब ये डालने के बाद धीमी आंच पे हम इसको बहुत अच्छे से भुनेंगे और इसको कंटिन्यूस आप चलाते ज़रूर से जाइएगा, मतलब छोड़ देंगे तो ये नीचे तले से चिपकेगा और इसका टेस्ट जो है फिर गड़बड़ आ जाएगा। तो कंटिन्यूस आप इसको घुमाते जाएं, चलाते जाएं। मुझे हलवा बनाने में बहुत मज़ा आता है क्योंकि बहुत जल्दी से ये बन के तैयार भी हो जाता है। जब तक मैं इसकी भुनाई कर रही हूँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो ये देख पा रहे हो। आप देख पा रहे हो कि बहुत अच्छा सा सुनहरा सा कलर आ चुका है बेसन में। तो अब क्या करेंगे, इसमें थोड़े से बादाम कटे हुए मैंने डाल दिए। जो ड्राई फ्रूट आप डालना चाहते हो डाल दीजिएगा इस स्टेज पे, या फिर नहीं डालना चाहते हो तो स्किप भी कर सकते हो ड्राई फ्रूट। अब ये जो दूध हमने रखा था ना, थोड़ा थोड़ा करके आपको इसको डालना है। तो तीन बार करके मैं इसमें ये थोड़ा थोड़ा दूध डाल दूंगी और इसको मिक्स करते जाएंगे। इस ट्रिक से क्या होगा ना, ये जो हमारा हलवा है ना दानेदार बनेगा, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो ये ट्रिक को फॉलो ज़रूर से कीजिएगा आप। तो जस्ट वन फोर्थ कप जितना दूध है, हम थोड़ा थोड़ा करके तीन बार करके ये डालेंगे और मिलाते जाएंगे, मिक्स करते जाएं और फिर डालते जाएं। और लास्ट में ये जो बचा हुआ दूध है ये भी मैं ऐड कर दूंगी। अब इसमें जो मिठास है वो हम चीनी की मिठास देंगे। आप चाहो तो उसकी जगह पे मिश्री, जो खड़ी मिश्री होती है ना, उसको आप कूट के उसका चूरा बना के वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो ये लास्ट दूध जो था वो भी मैंने इसमें डाल दिया, अच्छे से मिक्सअप कर लिया। अब मैं इसमें चीनी ऐड कर दूँगी। तो ये आधी कटोरी चीनी मैं यूज़ कर रही हूँ, मतलब जिससे आपने बेसन उठाया था, घी उठाया था, बस उसी से ही आपको आधी कटोरी चीनी, एक कटोरी पानी का लेना है। तो एकदम सिंपल सा आ, मतलब ये तरीका है बनाने का, बस मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा कि मैंने कितना उठाया है, उस हिसाब से बनाएंगे तो परफेक्ट सा हलवा आपका भी बनेगा। और पानी डाल के बहुत अच्छे से आप इसको मिक्स करते जाइएगा, बिल्कुल धीमी आंच पे ही। जैसे ही बिल्कुल इकट्ठा हो जाए हलवा, गैस को तुरंत आप बंद कर लीजिएगा और ये हलवा बन के तैयार हो जाएगा। कलर आपने देखा ना मैंने कैसे रखा है, ऐसे ही कलर रखिएगा, बहुत बढ़िया सा टेस्ट आता है। बिल्कुल वो मोहन थाल वाली जो मिठाई होती है ना, बस वैसे ही आपका टेस्ट इसका आता है। तो मेरा हलवा जो है बन के बिल्कुल तैयार है। मैं इसका भोग लगा रही हूँ और ये इतना यमी लगता है खाने में, इसको ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। और आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेज पे नए पेज को फॉलो करें और इसे यमी टेस्टी हलवे को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।